New Nokia 110 4G और new Nokia 105 4G 2023 edition या Rebranded Edition लॉन्च हो चुका है। हालाँकि दोनों Nokia keypad mobile का ओल्डर वर्जन मार्केट में अभी भी अवेलेबल है, अलग लुक और डिज़ाइन के साथ इसका न्यूअर वर्जन एक 2G variant भी लॉन्च हुआ है। तो यहाँ कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आज सिर्फ़ बात करेंगे न्यूअर वेरिएंट Nokia 110 4G और Nokia 105 2023 एडिशन या Rebranded Edition को लेके। अब यहाँ आपको न्यूअर वेरिएंट Nokia 110 4G 2023 एडिशन में प्रीमियम डिज़ाइन देखने को मिलेगा। नीचे आपको चार्जर डॉक का सपोर्ट दिया गया है। इजी टू यूज़ होने वाले हैं। पॉलीकार्बोनेट बॉडी टाइप होगा। रेयर में आपको टेक्सचरिश फिनिश देखने को मिलेगा। ये आपको ब्लू और पर्पल कलर ऑप्शन में मिलने वाले हैं। इसका वेट होने वाला है 95 grams. IP52 water resistant grading के साथ दोस्तों ये Feature Phone आपको दिया जाएगा। अब अगर इसका फुल डिटेल्स को लेकर बात करें तो दोस्तों डायमेंशन आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। स्क्रीन साइज़ 1.8 इंच का होगा। रेयर में दोस्तों आपको एक जाइंट कैमरा का सपोर्ट दिया गया है दोस्तों। अदर जितने भी Nokia Feature Phone है दोस्तों, ये बेहतर लुकिंग है, लेकिन दोस्तों कैमरा सेंसर के ऊपर ज़्यादा काम नहीं किया गया है। यहाँ आपको वही क्यू वी जो सेंसर है, वही दिया गया है। ब्लूटूथ वर्जन यहाँ आपको 5.0 का सपोर्ट दिया गया है 3.5 पॉइंट mm ऑडियो जैक यहाँ आपको दिया गया है। यहाँ जो चार्जिंग सॉकेट होने वाला है दोस्तों माइक्रो यूएसबी टाइप होगा। अब अगर बैटरी के ऊपर मूव करें तो दोस्तों यहाँ आपको ओनली 1450 mAh का बैटरी सपोर्ट दिया गया है, जो feature phone point of view सही है दोस्तों। यह आपको माइक्रो एस डी थर्टी का सपोर्ट दिया गया है, जो कि एक्सटर्नल टाइप होने वाले हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ आपको सीरीज़ थर्टी प्लस का सपोर्ट दिया गया है। MP3 प्लेयर साथ ही साथ दोस्तों वॉइस रिकॉर्डिंग जैसे फीचर का सपोर्ट यहाँ आपको दिया गया है। स्नेक गेम यहाँ आप इजीली प्ले कर पाएँगे। 2G, 3G, 4G connectivity option यहाँ आपको मिलने वाले हैं जो सिम टाइप होने वाले हैं दोस्तों नैनो टाइप होगा। अब यहाँ दोस्तों आप Nokia 105 4G 2023 एडिशन या Rebranded Edition को देख सकते हैं। यहाँ भी आपको प्रीमियम डिज़ाइन देखने को मिलेगा लेकिन एक डिफरेंस है दोस्तों Nokia 110 4G 2023 एडिशन से। अगर बात करें इसका कलर ऑप्शन की तो ये आपको दो कलर ऑप्शन में मिलने वाले हैं, ब्लू और ब्लैक। इसका वेट भी 93 ग्राम्स होने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों इसका स्क्रीन साइज़ 1.8 इंच का होगा। अब अगर बैटरी की बात करें तो दोस्तों वही बैटरी यहाँ भी आपको दिया गया है। 12 डे स्टैंड बाय टाइम यहाँ भी आपको मिलेगा। टॉक टाइम आपको 8 आवर्स का यहाँ दिया गया है। अब यहाँ आपको ब्लूटूथ वर्जन और हेडफोन जैक में भी दोस्तों वही फीचर दिया गया है जो प्रीवियस वर्जन में आपको मिलेगा। बैटरी आपको 1450 mAh का यहाँ भी दिया गया है। माइक्रो एसडी यहाँ भी आपको थर्टी टू जीबी का ही मिलेगा, जो कि एक्सटर्नल टाइप होगा दोस्तों। यहाँ आपको ऑपरेटिंग सिस्टम वही सीरीज़ थर्टी प्लस का सपोर्ट ही दिया गया है। यहाँ भी दोस्तों आप MP3 प्लेयर को यूज़ कर पाएँगे, साथ ही साथ वॉइस रिकॉर्डिंग जैसे फीचर का सपोर्ट और स्नेक गेम का सपोर्ट यहाँ आपको दिया गया है। इस Feature Phone में भी दोस्तों आपको 2G, 3G, 4G का सपोर्ट दिया गया है। सिम टाइप यहाँ भी नैनो होने वाला है और ये Feature Phone भी दोस्तों IPX ग्रेडिंग के साथ लॉन्च हुआ है। IP52 यहाँ दिया गया है, मतलब दोस्तों ये feature phone Nokia 110 4G 2023 एडिशन जैसा ही वाटरप्रूफ होने वाले हैं। अब यहाँ दोस्तों दोनों Nokia 4G feature phone को मैं साइड बाय साइड रखूँ तो दोस्तों एक नोटिसेबल पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। आपको Nokia 105 4G में कोई कैमरा रेयर साइड में नहीं दिया गया है।
Nokia 110 4G 2023 एडिशन या Rebranded एडिशन में आपको रेयर साइड में एक जाइंट कैमरा मॉड्यूल के साथ एक कैमरा सपोर्ट दिया गया है। अब स्क्रीन के ऊपर आप ये दोनों Feature Phone का प्राइस डिटेल स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर इंडिया लॉन्च को लेकर आप परेशान हैं तो दोस्तों ये इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है। ये दोनों Nokia 4G new keypad mobile दोस्तों ग्लोबल वेबसाइट में लॉन्च हुआ है, तो इंडिया लॉन्च भी दोस्तों इमिनेंट है, ये मेरा ओपिनियन है। तो यही थे दोस्तों newly launch Nokia 110 4G, Nokia 105 4G 2023 edition या Rebranded एडिशन से जुड़े वो सभी फुल इन्फॉर्मेशन जो आपको परचेजिंग के पहले जानना चाहिए। तो होप बताए गए सभी इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल और हेल्पफुल साबित हुआ होगा। अगर है तो किसी सोशल प्लेटफॉर्म में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, किसी और का भी हेल्प हो जाएगा, और नीचे अपना ओपिनियन जरूर छोड़िएगा। तो अब चलिए बहुत हो गया बकबक, वीडियो को यहीं पे कंक्लूड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में इसी तरह का इन्फॉर्मेशन लेके।